यदि आप यूपीआई से लेन देन करते हैं, यूपीआई ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं, चाहे आप कोई भी ऐप्स क्यों नहीं इस्तेमाल करता हो, यदि आप यूपीआई के द्वारा आप पैसा का लेन देन करते हैं तो ऐसे स्थिति में आपका बैंक अकाउंट कभी भी फ्रीज किया जा सकता है और Cyber cell के द्वारा आपको कॉल करके आपसे स्पष्टीकरण मांगा जा सकता है। ठीक है, साथ ही साथ ये ऐप्स आपको जेल तक भेज सकता है। तो क्या है इसके पीछे का रीज़न, वो टोटल हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिएगा। ठीक है, तो हो सकता है यूपीआई का जो आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो हो सकता है आपका कोई छोटा मोटा बिजनेस हो, या फिर आप कोई ट्रेडिंग करते हो, या फिर आप कोई क्रिप्टो करेंसी सेल परचेज करते हो, या फिर आप लोन भी जो लेते हैं कोई भी लोन ऐप से, तो ऐसी स्थिति में भी Cyber cell के द्वारा आपको कॉल आ सकता है। साथ ही साथ यदि आप गेमिंग ऐप के द्वारा ऑनलाइन अर्निंग करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपका अकाउंट फ्रीज किया जा सकता है Cyber cell के द्वारा। ठीक है, और यदि आपका अकाउंट एक बार बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाता है तो ऐसी स्थिति में आप उस बैंक अकाउंट में न तो पैसा जमा कर सकते हैं और न ही पैसा निकासी कर सकते हैं। आपको सबसे पहले जहां का Cyber cell के द्वारा आपका अकाउंट को फ्रीज किया गया है वहां आपको बुलाया जाएगा और आप वहां पर स्वयं उपस्थित होकर आपको जो है स्पष्टीकरण देना होगा। ठीक है, तो क्या है ये पूरा मामला, इसको हम विस्तार से जानते हैं। ठीक है, एक एग्जाम्पल से हम इसको बताने का प्रयास करते हैं। अब मान लीजिए मेरा बैंक अकाउंट से कोई व्यक्ति कुछ पैसा फ्रॉड करके निकाल लेता है। ठीक है, तो फ्रॉड करके यदि निकालेगा तो स्वाभाविक है मेरा बैंक अकाउंट से जो व्यक्ति फ्रॉड कर रहा है उसका बैंक अकाउंट में चले जाएगा। और वही फ्रॉड वाला व्यक्ति यदि आप कोई बिजनेस वगैरह करते हैं, मान लीजिए आप कोई छोटा मोटा बिजनेस कर रहे हैं और वही फ्रॉड किया हुआ पैसा वो व्यक्ति आपका शॉप पे गया है, ठीक है, आपका कोई शॉप है वहाँ पे गया है और आप क्यूआर लगाए हुए हैं, तो क्यूआर कोड से आपको पेमेंट कर देता है और उस पेमेंट के बदले, उस पेमेंट के एवज में वो कोई सामान लेके चले जाता है। और ऐसे स्थिति में यदि मान लीजिए हम Cyber cell में कोई कंप्लेन करते हैं तो Cyber cell तो सबसे पहले मेरा अकाउंट को पड़ताल करेगा और ये पता लगाने का प्रयास करेगा कि इसका अकाउंट से पैसा किस अकाउंट में गया। तो जो व्यक्ति फ्रॉड किया है उसके अकाउंट में चले गया, तो जो व्यक्ति फ्रॉड किया है जिसके अकाउंट में पहली बार गया है उसे Cyber cell के द्वारा एक्यूज बना लिया जाएगा। ठीक है, वो मेन एक्यूज होगा। साथ ही साथ वो पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है, क्योंकि आप एक शॉप वाले हैं, आपके पास बिजनेस है, तो आपका शॉप में जो है वो गया, आपका दुकान पे वो गया और यूपीआई के मदद से आपको पेमेंट करके वहाँ से कोई सामान रिसीव कर लिया। ठीक है, तो ऐसे स्थिति में आपको तो कुछ पता ही नहीं है कि वो फ्रॉड मतलब किया हुआ पैसा है या क्या है, आपको कुछ भी पता नहीं है, लेकिन आप उससे पेमेंट एक्सेप्ट कर लिए, लेकिन वो था गलत व्यक्ति। तो ऐसे भी स्थिति में Cyber cell के द्वारा आपको कॉल किया जा सकता है और आपका बैंक अकाउंट को फ्रीज किया जा सकता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि Cyber cell जो है किस टाइप से पड़ताल करता है और आपके पास तक पहुंच जाता है। हालांकि आपका इसमें कोई गलती नहीं है। ठीक है, तो इसे बचने का हम आपको इसी वीडियो में तरीका बताने जा रहे हैं, तो आप ध्यान से वीडियो को देखते रहिएगा। तो देखिए, जैसे फ्रॉड का पैसा आपका अकाउंट में डिपॉजिट होता है तो आपको मतलब Cyber cell के द्वारा स्पष्टीकरण मांगा जाएगा, तो आपको वहां पे स्वयं उपस्थित होकर स्पष्टीकरण देना होगा। कभी-कभी जो है ये Cyber cell के द्वारा कॉल पर भी आपसे बात कर लिया जाता है, क्योंकि बैंक अकाउंट में आपका PAN number, Aadhaar number, total मतलब पूरा एड्रेस और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी तक दिया हुआ है।
तो वहाँ से आपका डिटेल निकाल के आपको कॉल करता है। साथ ही साथ आपका जो बैंक अकाउंट है उसको Cyber cell के द्वारा फ्रीज कर दिया जाता है। तो जैसे आपको कॉल आता है तो ऐसी स्थिति में आपको जो है वहाँ मतलब उपस्थित होकर स्पष्टीकरण दे देना चाहिए। यदि आप वहाँ पे उपस्थित होने का पक्ष में नहीं है तो कोई आप अपना दूसरा व्यक्ति को भी भेज सकते हैं। तो ये चीज़ का परमिशन आपको Cyber cell से लेना होगा। जो भी Cyber cell के द्वारा आपको कॉल किया जा रहा है, जहाँ का भी Cyber cell के द्वारा, ये ज़रूरी नहीं है कि आप जिस स्टेट में है उसी स्टेट का Cyber cell के द्वारा आपका अकाउंट को मतलब फ्रीज किया जा सकता है और आपको कॉल किया जा सकता है। कोई अदर स्टेट का Cyber cell के द्वारा भी आपको कॉल किया जा सकता है और जहां का Cyber cell के द्वारा आपको कॉल किया जाएगा वहीं पर आपको उपस्थित भी होना होगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा। तो यदि ज़्यादा मतलब दूर का कोई Cyber cell आपको कॉल किया हुआ है, मान लीजिए आप हरियाणा से है और आपको मध्य प्रदेश का जो है Cyber cell के डिपार्टमेंट के द्वारा आपको कॉल जाता है कि आप उपस्थित होइए, ऐसी स्थिति में यदि आप उपस्थित होने के पक्ष में नहीं है तो आप उसको बोल सकते हैं कि हम जो है अपना प्रतिनिधि के रूप में कोई दूसरा व्यक्ति को भेज रहे हैं, ठीक है। यदि वो मान जाता है तो आप कोई दूसरा व्यक्ति को भी भेज सकते हैं या आप स्वयं उपस्थित हो सकते हैं। ये अलग अलग स्टेट में ही खास करके ये मामला देखने को मिला है कि मतलब व्यक्ति है कोई अदर स्टेट का, उसका बैंक अकाउंट है उसी का स्टेट में, लेकिन कोई अदर स्टेट का जो है Cyber cell के द्वारा उसे कॉल किया जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में आपको वहाँ पे उपस्थित होकर स्पष्टीकरण देना है, ठीक है। यदि आपका स्पष्टीकरण से Cyber cell जो विभाग है वो संतुष्ट हो जाता है तो ऐसी स्थिति में आपका अकाउंट जो फ्रीज है उसको अनफ्रीज कर दिया जाएगा। साथ ही साथ कभी-कभी ऐसा भी देखा जा रहा है यदि आपसे Cyber cell डिपार्टमेंट को आपसे संपर्क नहीं हो पा रहा है कॉल पे, तो ऐसी स्थिति में हो सकता है Cyber cell के द्वारा आपको सीआरपीसी का सेक्शन 41 ए का नोटिस भेजा जाए स्पष्टीकरण के लिए। तो जब भी आपको सीआरपीसी का सेक्शन 41 ए का नोटिस मिलता है तो ऐसी स्थिति में आपको मतलब पहले एंटीसिपेटरी बेल ले लेना है। यदि आप एंटीसिपेटरी बेल ले लेंगे उसके बाद ही आपको Cyber cell में उपस्थित होकर अपना स्पष्टीकरण रखना है। ऐसे स्थिति में यदि आप एंटीसिपेटरी बेल नहीं लेंगे तो हो सकता है आपको गिरफ्तार कर लिया जाए Cyber cell के द्वारा, ये भी हो सकता है। साथ ही साथ जब भी आप Cyber cell में जा रहे हैं तो आपको ये प्रयास करना चाहिए, स्पष्टीकरण देने जाएंगे तो आपको यही प्रयास करना चाहिए कि आपको अपने साथ एक एडवोकेट को ले लेना है। अब मान लीजिए यदि कोई अदर स्टेट का Cyber cell में आप जा रहे हैं तो वहाँ का Cyber cell जो है उसी का लोकल कोई यदि एडवोकेट हो तो उसको भी आप हायर करके अपने साथ लेके जा सकते हैं। तो इसमें मुख्य रूप से आपको स्पष्टीकरण ही देना होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि Cyber cell डिपार्टमेंट जो है आप नहीं जाएंगे तो ऐसी स्थिति में आपका अकाउंट से पैसा निकाल लिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि आपका अकाउंट फ्रीज किया हुआ है और Cyber cell या फिर बैंक का एम्प्लॉय भी आपके अकाउंट से पैसा नहीं निकाल पाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो जब तक ये आपका अकाउंट फ्रीज है तो अनफ्रीज करने के लिए आपको स्पष्टीकरण देना ही होगा। और अभी के दौर में Cyber cell डिपार्टमेंट को जो है गवर्नमेंट के द्वारा काफ़ी ज़्यादा पावर दे दिया गया है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति जो है अभी ऑनलाइन ही मतलब ट्रांजैक्शन वगैरह करता है, कैश ट्रांजैक्शन काफ़ी कम हो गया, ये चीज़ को आप भी जानते ही होंगे। तो ऐसी स्थिति में जो है काफ़ी मामला जो है Cyber cell में आ रहा है, तो Cyber cell डिपार्टमेंट को ज़्यादा गवर्नमेंट के द्वारा पावर दे दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में हो सकता है यदि आप Cyber cell में टाइम टू टाइम मतलब टाइमली यदि आप स्पष्टीकरण नहीं जाएंगे तो Cyber cell के द्वारा मतलब कोर्ट में एक एप्लीकेशन मूव किया जा सकता है मनी रिकवरी के लिए। और यदि उसके बाद आपको नोटिस आएगा और यदि आप नोटिस पे नहीं जाते हैं कोर्ट, तो ऐसे स्थिति में भी मतलब कोर्ट के द्वारा माननीय न्यायालय के द्वारा एक तरफा आदेश दे दिया जाएगा। मनी रिकवरी का जो आदेश है वो Cyber cell को दे दिया जाएगा कोर्ट के द्वारा, और Cyber cell आपका बैंक जाके वही जो फ्रॉड का जितना राशि था वो राशि निकाल ले निकाल के जो व्यक्ति के अकाउंट से फ्रॉड के तहत पैसा निकाला गया था उसका अकाउंट में जमा कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो जब भी आपको कोर्ट से नोटिस आता है या फिर Cyber cell के द्वारा नोटिस आता है या फिर आपसे स्पष्टीकरण मांगने के लिए कॉल आता है, तो ऐसी स्थिति में आपको उपस्थित होकर वहाँ पे स्पष्टीकरण देना है। यदि मान लीजिए कोर्ट का नोटिस आपको आता है और आप वहाँ पे कोर्ट में उपस्थित नहीं होते हैं, ठीक है, तो जैसे मैंने आपको बताया कि माननीय न्यायालय का एक तरफा आदेश हो जाएगा और जो फ्रॉड का पैसा आपका अकाउंट में गया था वो पैसा निकाल लिया जाएगा Cyber cell के द्वारा, मतलब कोर्ट के आदेश के बाद, ठीक है। तो इसके बाद यदि पैसा निकाल भी लिया जाता है, मान लीजिए यदि पाँच हज़ार आपका यूपीआई के द्वारा आप पैसा रिसीव किए और वो पाँच हज़ार रुपया फ्रॉड का था, तो ऐसी स्थिति में माननीय न्यायालय का आदेश के बाद वो पैसा पाँच हज़ार निकाल लिया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि उसके बाद आपका बैंक अकाउंट को अनफ्रीज कर दिया जाएगा, उसके बाद भी आपका Bank Account Freeze ही रहेगा, ठीक है। उसमें ना तो पैसा जमा कर सकते हैं आप, ना ही निकासी किया जाएगा। तो जब तक उसके बाद भी आपको जो है Cyber cell डिपार्टमेंट वहाँ पे जाके आपको स्पष्टीकरण देना ही होगा, ठीक है। तो ये बेटर रहेगा कि जब भी फर्स्ट टाइम आपको कॉल आता है Cyber cell से या नोटिस आता है तो आपको वहाँ पे उपस्थित होकर स्पष्टीकरण देना चाहिए। Cyber cell का मुख्य कार्य ये होता है कि जिसके अकाउंट से फ्रॉड के तहत पैसा निकाला गया था, ठीक है, अब वो पैसा कहाँ कहाँ गया है वहाँ से एकत्रित करके जिस व्यक्ति का अकाउंट से फ्रॉड के तहत पैसा निकाला गया था उसको दे दिया जाता है। तो यही मुख्य कार्य जो है Cyber cell का होता है। और जो व्यक्ति फ्रॉड किया था, जिसको एक्यूज बनाया गया था Cyber cell के द्वारा, उस पर जो है कानूनी कार्रवाई किया जाता है। Cyber cell का मुख्य कार्य यही होता है। तो ऐसी स्थिति में यदि आप साफ सुथरा है, आप कोई फ्रॉड नहीं किए हैं, लेकिन फ्रॉड का राशि आपका बैंक अकाउंट में गया है, तो यहाँ पे आपसे सिर्फ स्पष्टीकरण मांगा जाएगा, तो आपको बिल्कुल भी घबराने का कोई आवश्यकता नहीं है।